हम इस वक्त खड़े हैं बनभूलपुर एरिया में। ये लेन नंबर 8 है। ये ही सबसे ज़्यादा वो लेन इसलिए चर्चा में आई क्योंकि यहाँ abdul malik जो मुख्य साजिशकर्ता के रूप में जाना गया। देखिए, हम उनके उस समय घर में हैं और ये घर की स्थिति में दिखाना चाहूँगा। ये पूरी तरह से पुलिस ने इसे बंद कर दिया है। वजह है कि abdul malik इस समय पुलिस डायरी में फरार की घोषणा की गई है। पुलिस का सीधे रूप से मानना है कि abdul malik के ऊपर जो रिकवरी निकाली गई थी 2 करोड़ 44 लाख की, वो उसके बाद नोटिस चस्पा किया गया, उसके बाद कोई जवाब नहीं आया, जिसके बाद यहाँ पे कुर्की की गई। देखिए, ये जो घर है इस घर में रहता था और यहाँ पे ताले लगे गए हैं क्योंकि यहाँ पे कुर्की हो चुकी है। देखिए, ये ताला लगा हुआ है घर में और लगातार हम आपको दिखा रहे हैं ग्राउंड जीरो से ये तस्वीरें। ये देखिए, यहाँ पुलिस चस्पा करके गई थी नोटिस के बाद फिर नीचे ताला भी लगा है और यहीं से पुलिस ने सारी जो उनके घर की कुर्की की थी, कुर्की करने के बाद बाहर पोस्टर भी लगाए थे। देखिए, एक यहाँ पे पोस्टर एक यहाँ पे लगा हुआ है, ये पढ़ते, ये देखिए यहाँ पे पुलिस द्वारा ये लगाया गया था, abdul malik पुत्र अब्दुल आज़ाद नगर भुलनपुरा। ये तमाम उन लोगों के नाम यहाँ लिखे हुए थे जिन्होंने उस साजिश के तहत जिन्हें पुलिस आरोपी मानती है। और देखिए, पोस्टर भी दिखाऊंगा मैं यहाँ पे। मकान पूरी तरह से बंद हो चुका है, कर्फ्यू पूरी तरह से खोल दिया गया है, इलाके में सामान्य स्थिति बनी हुई है। देखिए, यहाँ दिखाता हूँ मैं आपको कि किस तरह से यहाँ पे मकान के बाहर पोस्टर चस्पा किए गए। ये पोस्टर यहाँ बनभूलपुर एरिया के अलावा पूरे haldwani में और आसपास के इलाकों में इनकी तलाश चल रही है, लगातार इनकी ढूंढ चल रही है कि आखिर कहाँ पे हैं। और सीधे रूप से इनके बारे में कोई भी जानकारी प्राप्त होने पर यहाँ पे पुलिस ने अपने नंबर भी दिए गए हैं। तो निश्चित तौर पे पुलिस लगातार इनकी ढूंढ कर रही है, इनकी तलाश में लगी हुई है और जैसे ही इनके बारे में कोई भी संपर्क स्थापित होता है तो पुलिस का कहना है कि वो संपर्क करें और इसमें नीचे नंबर भी दिए गए हैं। मेरे पीछे आज भी वो निशान है जब 8 फरवरी को यहाँ पे आगजनी की घटना हुई और पत्थरबाजी की घटना हुई। देखिए, यहाँ जो मैं दिखा रहा हूँ वो अपने आप में अभी भी चौंकाने वाली तस्वीरें हैं। देखिए, यहाँ जितने भी जो घर हैं वो सब बंद हो चुके हैं, ताला लगा के जा चुके हैं। देखिए, ये एक घर है जैसे यहाँ पे ताला लगा हुआ है और ये देखिए इसके बराबर में एक ताला लगा हुआ है। तमाम ऐसे घर हैं जहाँ पूरी तरह से ताला लगा के लोग यहाँ से जा चुके हैं। देखिए, लगातार हम दिखा रहे हैं आपको। ये देखिए, यहाँ पे भी ताला लगा हुआ है और आगजनी की घटनाएं आप पूरी प्रॉपर देख सकते हैं। देखिए, यहाँ पे भी ताला लगा है। ऐसे तमाम यहाँ जितने क्षेत्र में घर थे वो पूरी तरह से तालेबंदी हो चुकी है। यहाँ लोग यहाँ से पलायन कर चुके हैं और यहाँ से भाग चुके हैं। देखिए, अब हम आपको दूसरी तस्वीर दिखाते हैं। ये क्षेत्र है मलिक का बगीचा, ये क्षेत्र जो है ये मलिक का बगीचा है। आइए इसकी स्थिति मैं आपको दिखाता हूँ कि मलिक के बगीचे में आखिर यहाँ पे क्या हुआ। देखिए ये क्षेत्र को तोड़ा गया, आगे देख पा रहे होंगे वो उस क्षेत्र में ये पहले पूरे शेड यहाँ हुआ करता था, जिसके बाद यहाँ प्रशासन की कार्रवाई हुई और यहाँ पे इस शेड का निर्माण जो यहाँ था उसे पूरी रूप से तोड़ दिया गया। देखिए मैं कैमरामैन से कहूंगा और आगे आए, देखिए स्थिति दिखाता हूँ मैं। इस समय हम ग्राउंड जीरो से आपको दिखा रहे हैं कि जो स्थिति थी वो देखिए आज यहाँ पे जो स्थिति है, यहाँ पे शेड था, ये पहले जो कृषि भूमि हुआ करती थी, जिसमें प्रशासन का सीधे रूप से कहना है कि कृषि भूमि पे अवैध रूप से कब्जा किया गया, अतिक्रमण किया गया, धर्म की आड़ में अतिक्रमण करके यहाँ पे कब्जे करने की नीयत से जब कब्जा हटाया गया तब ये घटना देखने को हुई। 8 फरवरी की मामला था जब पूरे घटनाक्रम हुआ जिसमें पत्थरबाजी चला। और देखिए यहाँ पे मैं दिखा दूं आपको, ये वो क्षेत्र है जब यहाँ पर आपको, ये वो क्षेत्र है जहाँ पर पूरा प्रशासन ने जब बुलडोजर चलाया और साफ सफाई करनी शुरू हुई तो इस क्षेत्र से पत्थरबाजी आनी शुरू हो गई। और देखिए लगातार हम आपको दिखा रहे हैं वो तस्वीरें ग्राउंड जीरो से पहली बार आपको किसी तस्वीरें वो देखने को मिल रही हैं। तस्वीरें साफ पूरी तरह से बयां करती हैं किस हद तक यहाँ पे जब तोड़फोड़ हुई, जब प्रशासन का बुलडोजर चला, उसके बाद जो गहमा गहमी हुई, फिर हिंसा बढ़ी, हिंसा बढ़ने के बाद जब स्थिति खराब होती है तो आप देख सकते हैं कि ये वही जगह है जहां पर स्थिति खराब होने के बाद बेहद ज़्यादा बवाल हुआ और haldwani में curfew लगाने की नौबत आ गई। और देखिए, और अब मैं आपको दिखाऊंगा, अभी उस तरफ भी लेके चलेंगे कि जब स्थिति खराब होती है तो पत्थरबाजी कहाँ से होती है। ग्राउंड जीरो से मैं आपको दिखा रहा हूँ। आइए मेरे साथ, और भी मैं आपको दिखाऊंगा वो तस्वीरें जो आपके लिए बेहद ज़्यादा ज़रूरी हैं देखने के लिए। हम इस वक्त खड़े हैं मलिक बगीचा में, बनभूलपुर का वो एरिया जहां पर विवाद हुआ, इसी जगह से विवाद हुआ था। और 8 फरवरी का वो घटनाक्रम है जब यहाँ पर पुलिस प्रशासन पहुंचती है और उनके ऊपर पत्थरबाजी होती है। और यही ये शेड्स देख रहे होंगे, ये जो मलबा आप देख पा रहे हैं ये उसी का मलबा है जिस दिन प्रशासन आता है और उस मलबे को हटाता है। पहले नोटिस जारी किया जाता है 29 जनवरी को, उसके बाद भी जब कोई यहाँ से हटाया नहीं जाता, सीधे रूप से प्रशासन ने चुनौती कहा था कि वो अगर आप ये यहाँ से नहीं हटाएंगे तो उन्हें दंडात्मक कार्रवाई करनी पड़ेगी। 8 तारीख को जब पुलिस प्रशासन और यहाँ का नगर निगम की टीम जब यहाँ आती है और यहाँ पर तोड़फोड़ जब शुरू होती है, जब बुलडोजर से कब्जे को हटाया जाता है, तो इस क्षेत्र में से देखिए ये जो क्षेत्र है यहाँ से पत्थरबाजी होनी शुरू होती है और इस पूरे क्षेत्र को मैं दिखाना चाहूँगा। देखिए ये अब यहाँ पे पुलिस चौकी का निर्माण कर दिया गया है। जब पत्थरबाजी होती है तो इन्हीं क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा पुलिस और मीडिया कर्मियों के ऊपर पत्थरबाजी के साथ साथ तोड़फोड़, आगजनी जैसी घटना होती है, पेट्रोल बम चलाए जाते हैं। और ये जब शासन ने इस पे जांच करनी शुरू की, तकरीबन 68 लोग गिरफ्तार हो चुके हैं। सब घर यहाँ से छोड़कर चले गए हैं, लोग ताला लगाकर चले गए हैं। और देखिए ये देखिए स्थिति क्या थी। अभी मैंने आपको इधर से घर दिखाए, अब ये घर दिखाए। देखिए यहाँ पुलिस फोर्स तैनात है, कर्फ्यू हट चुका है, लेकिन घरों पे से ताले नहीं हटे हैं। ये मैं आपको वो ग्राउंड जीरो से वो हकीकत दिखा रहा हूँ कि कैसे यहाँ से ऊपर से पत्थर चल रहे थे लगातार। यहाँ पे जब प्रशासन अपना बुलडोजर की कार्रवाई कर रहा था तो निश्चित रूप से ऊपर से जब पत्थरबाजी हुई, वो सभी पत्थरबाज यहाँ से घर छोड़कर फरार हो चुके हैं। और आपको घर दिखाता हूं मैं पीछे। देखिए ये जो घर की स्थिति है, आप ये देखिए, ये पर्दा लगा हुआ है यहाँ, और देखिए घर की स्थिति में ये दिखाना चाहूंगा। ये देखिए यहाँ पे भी ताला लगा हुआ है। और अगर हम यहाँ की बात करें, ये देखिए जो ताला है वो अंदर से लगाया गया है। ये देखिए अंदर से ताला लगा के पत्थर, ये देखिए, देख रहे हैं आप, अंदर से ताला लगा हुआ है और अंदर से ताला लगा के गायब हो गए हैं पत्थरबाज, क्योंकि प्रशासन और धामी जी का बुलडोजर जो है उनका सीधे रूप से कहना है छोड़ेंगे नहीं, पताल से भी ढूंढ के निकालेंगे। ताले लगे हुए हैं, उसका नजारा आपको दिखा रहा हूँ, ग्राउंड जीरो से दिखा रहा हूँ। जो पत्थरबाजी जिन लोगों ने की थी यहाँ पर, वो यहाँ से घर छोड़कर फरार हो चुके हैं। देखिए और भी दिखाता हूँ तस्वीरें, ये तस्वीरें हैं, ये लगातार देखिए ये घर है, इस घर को भी अंदर से लॉक करके यहाँ से बंद किया गया है। और सामने भी अगर मैं दिखाना चाहूंगा, देखिए ये विवादित स्थल था, ये मुख्य रूप से विवादित स्थल ये था। आप देख पा रहे हैं मेरे पास, मेरे पीछे ये विवादित स्थल है जहां पर प्रशासन की पूरी कार्रवाई हुई। यहाँ बताया जाता है नीचे लोग रहते थे, ऊपर पढ़ाई करते थे, तमाम चीजें बताई जा रही हैं। दूसरे पक्ष की दलील सीधे रूप से है कि हमारे से बिना पूछे ये कार्रवाई की गई, प्रशासन की जमीन थी, प्रशासन ने अपनी जमीन वापस ले ली। बात सिर्फ ये है कि आखिर प्रशासन का जो रवैया था, उनका कहना है ये बिल्कुल गलत था, जबकि नोटिस जारी किया गया, 29 जनवरी को नोटिस चिपकाया गया, 8 फरवरी को जब तोड़ने की कार्रवाई हुई, वो सबके सामने तस्वीरें हैं। देखिए ये अपने आप में तस्वीरें हैं, सामने घर देख रहे होंगे, यहाँ तमाम घर खाली हो चुके हैं। ये तमाम ऊपर से जो पत्थरों के आप विजुअल देख रहे थे टेलीविजन पे, वो यहीं इन्हीं घरों में से पत्थर चल रहे थे। लगातार पुलिस कार्रवाई कर रही है, छापेमारी टीम लगातार उन लोगों की तलाश कर रही है, इलाके में पोस्टर चिपका दिए गए हैं उन लोगों की तलाश में, पत्थरबाजों की तलाश में, आगजनी करने वालों की तलाश लगातार पुलिस अपना काम करने में जुटी हुई है। अब देखने वाली बात ये होगी कि पुलिस को कब बड़ी सफलता हासिल होती है और कब ये पता चलता है कि आखिर इसके पीछे पूरा खेल क्या था। Abhishek Sinha, Times Now Navbharat, Haldwani, Banbhoolpura.